श्री कृष्ण साक्षात नारायन है और नारायन का विवाह लक्ष्मी से ही होता है बंधों लक्ष्मी नारायन विवाह, रुक्मनी कृष्ण विवाह, राम सिया विवाह ये इस बात का द्योतक है, ये इस बात का संकेत करता है कि लक्ष्मी आपकी कभी नहीं हो सकती लक्षमी को अपना बनाने का प्रयास मत करना एक व्यक्ति ने किया था क्या नाम था उसका रावन लक्षमी को अपना बनाने का प्रयास किया विचारे को आज तक जलाया जाता है जबकि कुब विद्वान था कुब वैववशाली था कुब बलवान था सब कुछ था लेकिन के केवल इसलिए उसका पतन हो गया क्योंकि लक्ष्मी को अपना बनाने का प्रयास किया लक्ष्मी आने की धन, लक्ष्मी आने की संपत्ति ये केवल नारैन की है, हमारी कभी नहीं हो सकती आप पूछेंगे तुम्हारा जी फिर भाव क्या रखें? तीन भाव हैं लक्ष्मी के प्रती, या तो मा का, या पुत्री का, या फिर पतनी का हमें केवल दो ही भाव रखने, या तो मा का, या पुत्री का क्योंकि लक्ष्मी पतनी आपकी कभी नहीं हो सकती, संपत्ति आपकी कभी नहीं हो सकती, संपत्ति केवल नारैन की है आप संपत्ती को अपनी मा के रूप में स्विकार कर सकते हो या अपनी पुत्री के रूप में स्विकार कर सकते हो लेकिन संपत्ती को वईभव को धन को अपनी पत्नी के रूप में कभी स्विकार करने की कोशिश भी मत करना नहीं तो वही हाल होगा जो रामण का हुआ है उत्तम, मध्यम, अधम तीन प्रकार के धन का व्या करने वाले लोग होते हैं उत्तम व्यक्ति कौन? जो धन को अपनी लक्ष्मी को अपनी बेटी माने मध्यम कौन? जो लक्ष्मी को अपनी मा माने और अधम कौन जो लक्षमी को अपनी पत्री माने उत्तम व्यक्ति लक्षमी को अपनी पुत्री मानता है और पिता का ये स्वभाव होता है पुत्री की आयू भढ़ने पर पुत्री की एक आयू हो जाने पर वो अपनी पुत्री का विवाह कर देता है उत्तम व्यक्ति जब धन को अपनी पुत्री मानता है तो जब धन भढ़ने लगता है धन की एक गती आ जाती है धन लगता है कि हाँ अब हो गया भरपूर हो गया अब इसकी आयू हो गई अब इसका विवाह करना चाहिए तब वे अपने घर के संपत्ती का विवाह करते हैं और विवाहाद लक्षमी का किस से होता है? केवल नारायन से एक प्रकार से हमारे शंकर शर्मा जी ने ये जो कथा कराई है ये क्या किया है? अपनी घर की लक्षमी का नारायन से विवाह किया है यहाँ पर होने वाला व्यय, यहाँ पर होने वाला खर्चा, यहाँ पर जितना भी धन लगा है A to Z, एक रुपे से ले करके अंत्तो गत्वा जहां तक भी लगा है इतनी लक्ष्मी को इन्होंने अपनी पुत्री माना और उस पुत्री का नाराइण के साथ में विवाह कर दिया अब इनके घर के जमाई हो गए ठाकुर जी, इनकी लक्ष्मी के स्वामी हो गए है अब संबंद तो इनका होई गया हमसे भी हो गया हमारे पुरे परिकर से हो गया हम कौन है हम वरपक्ष वाले हैं आप सब लोग वधुपक्ष वाले हो लक्ष्मी का व्या करने वाला लक्ष्मी को अपनी पुत्री माने और पुत्री समझ के उसका व्या करे अब पुत्री की आयू होने पर ही उसका विवा करना चाहिए छोटी पुत्री हो तो विवा नहीं करना चाहिए आयू हो गए तो ये कथा करा लिए, यज्य करा लिए, अनुष्ठान करा लिए ये सब लक्ष्मी का नारायन से विवा है वगवान कृष्ण का रुक्मनी जी के साथ में विवा हुआ दूसरा विवाह ठाकुर जी का जामवंत की बेटी जामवती के साथ में हुआ तीसरा विवाह ठाकुर जी का सत्राजित यादव की बेटी सत्य भामा से हुआ अब ये जामवती और सत्यभामा के विवाह प्रसंग को ही सिमंतक उपाख्यान कहते हैं बहुत सुंदर उपाख्यान है लेकिन वो कहने चलूँगा तो बहुत लंबा समय लगेगा सिमंतक मनी एक ठाकुरजी के जीवन में ऐसी आई जिससे भगवान को भी कलंकित होना पड़ा अनीती का धन बिना श्रम का धन वो कलंकित करता है इसलिए जितना हो सके बिना मेहनत के धन से बचने का प्रयास करो मेहनत की रूखी रोटी भी अच्छी है बिना मेहनत के कमाये गए जल को पीने से अगर बिना श्रम के जल मिल जाए आपने उसका पान कर लिया आप पचानी पाएंगे उसको लेकिन महनत करके यदि रूखी रोटी और छिलके की दाल मिल जाए ना तो वह भी आपके लिए श्रेयशकर है इसलिए बंदों सदयी वियाद रखना अनीती के धन से बचना बिना श्रम के धन से बचने का प्रयास करना सिमन तक मनी ऐसी आई ठाकूर जी के जीवन में कि द्वारिका के लोगों ने ठाकूर जी पर इकलंक लगा दिया तब भगवान ने पूरी लीला के द्वारा उस कलंक को अपने उपर से हटाया और इसी बीच में ठाकूर जी के दो विवा और हुए जामवन्त की बेटी जामवती और सत्यभामा के साथ में छोथा विवा ठाकूर जी का हुआ हमारी विरंदावन की अधिश्थात्री श्रीयमना महरानी के साथ में बोलुश्याम सुन्दर श्रीयमने महरानी की जय इस प्रकार ठाकूर जी के चार विवाह उनका क्रम बताया गया ठाकुर जी का पांचवा विवाह हुआ आपके ही पड़ोस में उज्जेन में किसके साथ मित्रविंदा इस प्रकार ठाकुर जी के समस्त अश्ट मुख्य विवाह बताए गए फिर उसके बाद भोमासुर नाम का एक देत्य था जिसने 16.000 राजकुमारियों को बंधी बना रखा था भगवान को जब पता चला तो भगवान भोमासुर का वद करके उन 16.000 राजकुमारियों को मुक्त करके लाए सब ने भगवान से प्रार्थना की कि अब हमको परिवार के लोग स्विकार नहीं करेंगे हमसे कोई विवाह नहीं करेगा हम कहां जाए हम पर दो रास्ते या तो हम मर जाए या फिर हम गलत रास्ते पर चली जाए ठाकुर जी बोले कहीं नहीं जाना है तुमको मैं स्विकार करूँगा और 16.100 राजकुमारियों के साथ भगवान ने विवाह किया तो कुल कितने हो गए 16.1108 अब एक चीज बहुत ध्यान से सुनिएगा 16.1108 ये कोई सामान्य कन्या नहीं है सामान्य इस्त्री नहीं है ये 16.1108 कौन है भगवान की ही बनाई गई प्रक्रति को ही भगवान ने अपना पत्नी बनाया कैसे सबसे पहले पंच धातु प्रत्वी जल तेज वायू आकाश भगवान ने इन पंच धातुओं को ही पत्नी के पंच जो ठाकुर्जी की प्रमुख पांच पत्निया है वो पंच धातु है प्रत्वी जल तेज वायू आकाश प्रत्वी का स्वरूप है सत्य भामा, जल का स्वरूप है यमुना, अगनी का स्वरूप है रुक्मनी, वायू का स्वरूप है मित्रविंदा, और आकाश का स्वरूप है लक्षमना इस प्रकार ठाकुर्जी के मुख्य पंच पट्रानी प्रत्वी, जल, टेज, वायू, आकाश तो पांच प्रकृती मानव के बाहर होती है चार प्रकृती मानव के अंदर होती है कौन-कौन सी? मन, बुध्धी, चित और अहंकार जिसमें से चित जो है वो ठाकुर्जी का इस वरूप है तो चित को हटा दें तो बच्चे तीन मन, बुध्धी और अहंकार यहाँ पर अहंकार अभिमान नहीं है अहंकार मतलब सेल्फ कॉंशिसनेस यह हमारे भीतर की तीन प्रकृतियां और है मन, बुध्धी और अहंकार तो पांच प्रकृति बहार की तीन प्रकृति अंदर की कितनी हो गई आठ यह भगवान की आठ मुख्य पट्रानिया है प्रत्वी, जल, तेज, वायू, आकाश, मन, बुध्धी और अहंकार और सोले हज्जार एक सो राजकुमारियां जो हैं यह कौन है आप लोग ब्रामण देवताओं से यग्य करवाते हैं पूजन करवाते हैं तो वे कहते हैं हाथ में जल लीजिए अक्षत लीजिए पुष्प लीजिए आईए भगवान कृष्ण को प्रणाम कीजिए वन्शी विभूशित करानव नीर दावात पीतांबरा दरुन विंब फलादरोष्टाच पूरनेंद सुंदर मुखा दरविंद नित्राच कृष्णात परम के मपतत पमहम न जाने पुष्प छोड़ दीजिए इस प्रकार कर्म कांड के 161100 कृष्णु पासना के जो मंत्र है वो भगवान की 161100 पत्निया है भगवान ने सामान ने हाडमांस के पुतली वाली कन्या से विवाह नहीं किया प्रत्वी जलतेज, वायु वाकाश, मन, बुद्धी, अंकार और 161100 मंत्रों से ठाकुर जी ने विवाह किया केबल व्यवार रूप में दिखाने के लिए उनको इस्त्री रूप में सुईकार किया नहीं तो ये सब ठाकुर जी की ही प्रकृती है जिससे ठाकुर जी ने विवाह किया ठाकुर जी के इस प्रकार 16108 विवाह हुए प्रणे कलह, राजा नुर्ण की कथा नारज जी का भगमान की ग्रहचर्या को देखना भगमान का राज सुय यग्य में जाना अग्र पूजा होने पर शिशुपाल को क्रोधाना भगमान के सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का सरदर से अलग होना ये सब कथाएं बताईंगे और इन सब को बताते हुए फिर भगमान के एक परम प्रिये मित्र श्री सुदामा जी की कथा आती है बंद्वों सुदामा चरित्र में केवल इतना जानो कि भगवान के सखा है सुदामा सुदामा के अंदर ऐसा क्या था जिससे वो ठाकुर जी के सखा बने तीन गुण तीन गुण है सुदामा जी के और ये तीन गुण कौन कौन से हैं आप लोगों को साइद सुनकर के आश्चर हो लेकिन एक बात बताओं भागवत में सुदामा जी का नाम नहीं है सुदामा शब्द है ही नहीं भागवत में तो फिर भगवान के मित्र का नाम सुदामा कैसे पड़ा ये तो भाव जगत के लोगों ने उनका नाम रख दिया भागवत में तो केबल इतना लिखा है कि एक ब्रामन था बड़ा दीन हीन सा ब्रामन वो भगवान का मित्र था सखा था बस इतना लिखा है सुदामा उसका नाम था ये कहीं नहीं लिखा तो फिर सुदामा क्यों कहते हैं तो सुदामा शब्द का अर्थ क्या होता है सु याने की सुंदर दामा मतलब जिसके पास धन हो सुंदर धन से युक्त जो है उसका नाम है सुदामा कितना उल्टा नाम रखा लोगों ने कहां सुदामा जी के घर में बारिश पर जाए तो कमर कमर तक पानी भर जाता है पहनने के लिए कपड़े नहीं है करने के लिए भोजन नहीं है ऐसे सुदामा जी उनको लोग सुदामा कैसे कह सकते हैं तो एक संत ने बड़ी सुदर इसका उतर दिया बोले कि इनका नाम सुदामा इसलिए रखा गया क्योंकि संसार जिसको धन मानती है संसार जिसको धन के रूप में स्विकार करता है वो सुदर धन नहीं है क्यों? आज मिला कल खर्च हो जाएगा लेकिन सुदामा जी के पास ऐसा धन है वो कभी खर्च नहीं होता और वो है भगवान के नाम का धन जितना भी गामें, जितना भी बोलें, जितना भी बाट दें वो नाम धन कभी खत्म नहीं होता इसलिए उनका नाम सुदामा क्योंकि उनके पास ठाकुर जी का नाम रूपी दन है सुदामा जी के अंदर तीन गुण है जिसकी वज़े से वो ठाकुर जी के सखा है पहला गुण विरक्त इंद्रिय अपनी इंद्रियों से विरक्त है हम लोग इंद्रियों से विरक्त नहीं है इंद्रियों में आ सकते हैं कैसे आ सकते हैं जीव को जब जो चाहिए तुरंद देंगे कान को जब जो चाहिए तुरंद देंगे आँखों को जब जो देखना तुरंद दिखाते हैं इसलिए हम लोग क्या हैं आ सकते हैं अपनी इंद्रियों के लेकिन सुदामाजी कैसे है? विरक्त है यदि उनकी इंद्रिय कोई इच्छा प्रकट करती है तो सुदामाजी और जवर्जस्ती ऐसे हट पूरवक बैठ जाते हैं कि तेरी इच्छा ही पूरी नहीं करूँगा जीव कहे कि मुझे जालमुडी खानी है, मुझे चाट खाना है तो सुदामाजी अदबत करके कुछ और खाकर के जीव को संतोस देते थे लेकिन जीव को जो चाहिए वो नहीं देते थे ये होता है विरक्त इंद्रिय इंद्रिय के इच्छा के विपरीत वस्तु इंद्रिय को देना ये सुदामाजी का पहला गुण सुदामाजी का दूसरा गुण क्या है कि सुदामाजी प्रशान्त है, अत्यंत शान्त है और सुदामाजी का तीसरा गुण क्या है जिते इंद्रिय सुदामा जी की प्रत्य गिंद्रिय भगवत भजन करती है ये तीन गुण सुदामा जी में है इसलिए ठाकुर जी उनको अपना सखा मानते है पत्नी बार बार बोलती है कि मैंने सुना है तुम्हारे मित्र द्वारी का धीश है तो उनके पास जाते क्यों नहीं हो सुदामा जी कहते हैं वो मेरा मित्र जरूर है लेकिन मैं उसके पास इसलिए नहीं जाता मेरे पतले दुबले शरीर को देख करके मेरे फटे हुए वस्तरों को देख करके मेरे मुखाकरती को देख करके कहीं ये ना सोचे कि गरीब है कुछ मागने आया है मैं इसलिए उसके पास नहीं जाता बाकी मैं नित्य अपने हिर्दे से उसका इसमरन करता हूँ लेकिन आज पत्नी ने हट पूरवक सुदामा जी से कहा कि आज तुमको जाना पड़ेगा अपनी पत्नी के हट के आगे कुछ ना कर पाए और सुरी सुदामा जी द्वारिका धीश से मिलने के लिए द्वारिका पुरी गए साथ दिन तक चलते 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 सुदामा जी ने एक जगे जाके पूछा भहिया ये द्वारिका पुरी कितनी दूर है तो किसी ने हसके बताया बोले दवारी का पुरी का रास्ता तो आप कम से कम 60 किलो मीटर पीछे छोड़ के आ गए हो वहां से भी कम से कम 100 किलो मीटर दवारी का है कब तक चलते रहोगे महराज सुदामा जी परमुदास हो गए बोले क्या करें लाला वैसे तो तू हमारे हिड़दे में रे लेकिन नगरी तेरी बड़ी दूर है फिर भी स्री सुदामा जी महराज एक नदी के किनारे हाथ की तकिया लगा करके सो गए और बोले हे लाला मैं तो तेरे पास आवे में सामर्थवान ना हूँ लेकिन तोकू यदी मों से मिलना हो तो तू यहीं आ जाई हो और ऐसा कहके सुदामा जी जैसी सोए थोड़ी देर में नेत्र खोल करके देखा तो जैश्री कृष्ण नाम की ध्वनी हो रही है चारों और स्वर्ण के आकार के बने हुए भवन दिखाई दे रहे हैं सब के मुखमंदल पर जैद्वारी का धीश जैश्री कृष्ण सुनाई दे रहा है सुदामा जी ने सबसे पूछा भईया यह कौन सी नगरी है मैं सोया तो कहीं नदी के किनारे था लेकिन मैं यहां कैसे आ गया किसी ने बताया बुल महराज यह द्वारी का पूरी है द्वारी का धीश की नगरी है सुदामा जी नृत करने लगें आनन्दित हो गए सब को जा जा करके बताते हैं तुमको पता हैं ये द्वारी का धीज़ जो हैं, ये मेरे मित्र हैं, मेरे सक्खा हैं, हम दोनों उज्जेन में साथ में पड़े, सांधीपनी गुरुकुल में। अब लोग बाग बड़े उल्टे सीधे भजन गाते हैं, सुदामा जी को ऐसा दिखा देते हैं कि द्वारपालों ने धक्का दे दिया, द्वारिका के लोगों ने सुदामा जी को अंदर नहीं आने दिया, यदि भगवान के द्वारपाल इतनी कुनीती करेंगे तो फिर वो गवान के द्वारपाल हो सकते हैं, आप विचार करो, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ था कि धक्का दे दिया, फेंक दिया, सुदामा जी को मिलने नहीं दिया, सुदामा जी जब गए, चाकर के प्रार्थना की, कि भईया, हमारों नाम सुदामा हैं, हम इतनी दूर से आये हैं, कृष्ण के बचपन के सखा हैं, मेरी फटी हुई धोती, मेरे पतले दुबले शरीर को देख करके ये मत सोचना की मैं कुछ मागने आया हूँ, वो मेरे मित्र हैं, मेरे सखा हैं, केवल उन से मिलने आया हूँ, द्वारपालों ने ससमान सुदामा जी को बिठाया, और कहा कि महराज, हमारे द्वारिक अधीश के मित्र आप जैसे ही होते हैं, बड़े बड़े राजा खड़े हैं लाइन में, लेकिन ठाकुर जी के मित्रों कौन से हैं, कोई तरपुन लगाए होगा, कोई उर्दपुन लगाए होगा, कोई कीरतन कर रहा होगा, किसी की लंबी चोटी होगी बोले ऐसे ही ठाकुर जी के सखा हैं सारे ठाकुर जी राजाओं को सखा थोड़ी मानते हैं ठाकुर जी भक्तों को सखा मानते हैं लेकिन अभी ठाकुर जी प्रशाद पा रहे हैं आपकी आग्या हो तो थोड़ी देर बैठी हम देख के आएं बीतर जाके द्वार पालो ने देखा ठाकुर्जी प्रशाद पा रहे थे, द्वारपानों ने बड़े सकुचाय भाव से कहा, ना छमा करना बीच में विवधान दे रहे हैं, लेकिन द्वार पर एक दुरवल सा ब्राह्मन आया है, उसके मस्तिश्क के तेज को देख करके लगता है परम ज्यानी है, पर आते हैं, उज्येन में आपके साथ सांधिपनी गुरकुल में पढ़े थे, अब तक तो भगवान भोजन करते जा रहे थे, सुनते जा रहे थे, लेकिन जैसे ही बताया कि उन्होंने अपना नाम सुदामा बताया है, ये भाव सुनते ही ठाकुर्जी का कवल रुक गया, मु ठाकुर्जी महराज द्वार पर खड़े हैं, ठाकुर्जी बुले तुम उनको द्वार पर छोड़ाए, भीतर नहीं लेकर के आए, मेरे सखा सुदामा आए हैं, भोजन की धाली दूर की है, सोल हज़ार एक सो पट्रानिया नैने व्यंजन लेकर के हाथ में खड़ी हैं, ब सब को छोड़ करके जगननाथ दोड़े हैं अपने मित्र से मिलने के लिए, मुकुट कहीं गिरा है, गले की मालाएं तूट तूट करके गिर रही हैं, महामंत्री, सैनापती, रुकमनी, जामवती, सत्यभामा, यमुना, सब दोड़ रही हैं, ठाकुर्जी सब से आगे आग ऐसे लगाया कि बस थोड़ी देर अगर ठाकुर्जी नहीं छोड़ते तो सुदामा जी ठाकुर्जी में विलीन हो जाते, नित्रों से जर जर के आँसू बेह रहे हैं ठाकुर्जी के, मैं एक भाव गाया करता हूँ, ठाकुर्जी का स्वभाव बहुत अच्छा है, ऐसा स् किसी का नहीं, कितने कृपालू हैं, कितने दयालू हैं, लेकिन कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है, कि ठाकुर्जी आपका इतना सुन्दर स्वभाव, आप पूतना जैसी राक्छसी को सद्गती दे देते हो, सुदामा जैसे दुरुबल ब्रहमन को अपने हिर्दे से लगा लेते हो, इतने कृपालू, इतने दयालू, इतने सुन्दर स्वभाव वाले ठाकुर्जी हम पर कृपा क्यों नहीं करते, हमारे ब्रंदावन के कवी हुए, स्री बिंदु जी महराज, वो बिंदु जी पद लिखते थे, लेकिन उनके पद की खासियत ये थी, कि वो भगव से प्रेम करने का अधिकार देती है, भक्ति भगवान को लार लडाने का अधिकार देती है, भक्ति भगवान के चपन भोग लगाने का अधिकार देती है, तो भक्ति भगवान पर क्रोध करने का भी अधिकार देती है, एक बात कहूं, 365 दिन में से 300 दिन खुप बढ़िया स संपत्ति है इनके पास इसलिए कभी-कभी थोड़ा अपनी भक्ति के बल से थोड़ा बहुत नांट फटकार भी दिया करो अपने ठाकुर जी को हम तो कूप डांटते हैं अपने ठाकुर जी को कभी-कभी लेकिन डांटने का अधिकार तभी मिलेगा जब पहले प्रेम किया हो और एक बात कहें डांटा उसको नहीं जाता जो अंजान हो डांटा उसी को जाता है जिस से प्रेम हो हाकुर जी से प्रेम हो जाएगा तो नाटने का अधिकार मिलेगा श्री बिंदु जी महाराज कहते हैं इस पद को जरूर गाना मेरे साथ है ये नाथ क्या वहस्वभाव पहला सरकार अब नहीं है क्या वहस्वभाव पहला सरकार अब नहीं है हम दीनों के वास्ते क्या दर्वार अब नहीं है हम दीनों के वास्ते क्या कह रहे हैं हम दीनों के वास्ते क्या दर्वार अब नहीं है हम दीनों के वास्ते क्या दर्वार अब नहीं है ओ या तो दयालू मेरी द्रण दीनता नहीं है हिनार आप मुझे मिलते नहीं हो आप मुझे बात करते नहीं हो मुझे लगता है मेरी शायद दीनता में कोई कमी है या तो दयालू मेरी द्रण दीनता नहीं है या तो दयालू मेरी द्रण दीनता नहीं है या दीनों की तुम्हें ही दरकार नहीं है बिंदू जी महराज पहले तो खुद को कोशते हैं मेरी दीनता में कोई कमी है लेकिन फिर बात में बिंदू जी कहते हैं ना मेरी दीनता में कोई कमी नहीं है मेरी भक्ती में कोई कमी नहीं है वास्तविक्ता तो यह है कि आपको दीनों की जरुरती नहीं है यादीनों की तुम्हें ही तरकारव नहीं है यादस्वा भाव पहला सरकार अभुक्री नहीं है दोड़े थे द्वारिकासे जिस पर अधीन होके बोड़े थे द्वारिकासे जिस पर अधीन होके किस पर अधीन होके भरी सभा में जब द्रावपदी को निर्वस्त्र कर किया जा रहा था दुश्याशन द्रावपदी की साड़ी खीच रहा था द्रावपदी सोच रही थी ये पांच पती हैं मेरे, दुनिया के एक पती होते हैं, मेरे पांच पती हैं रक्षा करेंगे मेरी पांचों की ओर देखा, तो नीचे नजर करके बैठे थे जब पांचों से मदद नहीं मिली, तब द्रौपदी बोली भीष में पतामा, कृपा, चारे, द्रोणा, चारे, ये सब मेरी रक्षा करेंगे लेकिन बुजुर्गों ने भी कोई रक्षा नहीं की, तब द्रौपदी अपना बल लगाती है, मैं छत्रियन आरी हूँ, मैं निर्वस्त्र नहीं हो पाऊंगी इतनी जल्दी लेकिन दुशाशन तब भी खीचने लगा, जब अन्त में कोई काम नहीं आया, तब दोनों भुजा उठा करके द्वारी का अधीश को पुखारा हे द्वारी का अधीश रक्षमाम, हे जगनात रक्षमाम, मेरी रक्षा करो भरी सभा में तुमारी बहन को निर्वस्त्र किया जा रहा है द्वारी का अधीश, मेरी लाज नहीं जाएगी, कल को कोई पूछेगा कौन निर्वस्त्र हुआ था, सब कहेंगा क्रिशन की बहन निर्वस्त्र हुई थे मेरी रक्षा करो तब दुश्शाशन की भूजा ठकित भही वशन रूप भैश्या ठाकुर जी वस्त्र बनकर के प्रगट हो गए और दुश्शाशन खीचते-खीचते हार गया लेकिन द्रवपदी को निर्वस्त्र नहीं कर पाए आपने उसकी लाज बचाई हमारी कब बचाओगे ना कि तोड़े थे द्वारिका से जिस पर अधीन होके तोड़े थे द्वारिका से जिस पर अधीन होके उस अश्रू बिन्दू से भी क्या प्यार अबने लिने उस अश्रू बिन्दू से भी क्या प्यार अबने क्या वे स्वाब पहला सरकार रुम नहीं हम दीनों के वास्ते क्या दर्बार रुम नहीं है हम दीनों के वास्ते क्या दर्बार रुम नहीं है क्या प्यार रुम नहीं है वो जरुबार अपने ही है जरुबार अपने ही है वास्ता में ये तो एकदे को शिकायत है परंतु ठाकुर जी का स्वभाव तो निर्मली ही है कमी हमारी भक्ती में है कमी हम में है इसलिए ठाकुर जी कृपा नहीं कर रहे है लेकिन एक बात कहूं ये कथा सुन रहे हैं उनको याद कर रहे हैं उनके भाव में रो रहे हैं उनकी सेवा कर रहे हैं ये कोई कृपा से कम है दुनिया में कितने लोग हैं लेकिन सब कथा नहीं सुनते सब ठाकुर्जी के प्रेम में उन्मुक्त नहीं होते सब को ठाकुर्जी की सेवा नहीं मिलती हमें ये प्राप्त है ये कम है क्या सुदामा जी को लाकर के द्वारिका के सिंगहासन पर बठाये दिया ठाकुर्जी ने देख सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणा निधी रोए पानी परात को हाथ छोयो नहीं नैनन के जलसों पगधोए सुदामा जी की दीन दशा देख करके थाकुर जी को इतना रुदन हुआ उस रुदन के कारण ही ठाकुर जी ने सुदामा जी के चरन पर चालन किये सुदामा जी महराज से भगवान ने पूछा और सुदामा जी आपका भ्या हो गया अब मित्रों की चर्चा हो रही आपस में भगवान सुदामा जी बोले लाला मेरो भ्या तो है गयो दो बालक भी है थाकुर जी बोले हमको भ्यामे नहीं बुलाया आपने सुदामा जी बोले लाला हम छोटे मोटे आदमी छोटे से ब्रह्मन भ्यावी करजा लेके कियो तो कुछ कैसे बुलाते तू महाराज दिराज है राजा है अब मेरी छोट अपनी बता तेने भ्याव कियो की नहीं कियो अब ठाकुर जी क्या बोले चुप बिल्कुल हाँ हो गये हमारे भ्यावी बोले हमारे भ्या मतलब कितने भ्याव हुए है ठाकुर जी बोले अभी ये विशा अभी छेड़ना जरूरी नहीं है बुले मेरे थोड़ी छेड़ो तेने छोड़े हो तेने ही पूछी मेरो भ्याब है हो की नहीं भ्याब है हो तुमें भी पूछरों तेरो भ्याब है हो की नहीं भ्याब है हो ठाकुर्जी बुले हाँ हो गए अच्छा कहा है भावी कहा है दर्शन कराओ भगवान बोले भावी से मिलोगे बोले हां मिलेंगे अब सुदामा जी को क्या पता थी 16108 भावी यहां है सुदामा जी बोले भावी से मिलवा बोले लाला तो ठाकुर्जी बोले बैठे रहो भावी आ रही है प्रणाम करने पग्मान ने शारा किया आओ सब अब महराज लंबी लाइन लगिये दूर तक जहां तक दिर्ष्टी जाए खड़िये माताई मैं रुक्मनी प्रणाम देवी चर्सो भाग्यवती रहो दूसरी आई मैं सत्यभामा प्रणाम देवी चर्सो भाग्यवती रहो मैं जामवती प्रणाम देवी चर्सो भाग्यवती रहो मैं कालिंदी यमुना प्रणाम देवी चर्सो भाग्यवती रहो मैं मित्रविंदा, मैं लक्ष्मना मैं भद्रा करते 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 500 भगवान की पत्निया प्रणाम कर गए, सुदामा जी का तो हाथ ही ठक गया आश्रीवाद देते देते सुदामा जी बोले लाला कितनी ओ रहे हैं? भगवान बोले 16108 ये सब अपनी हैं? ठाकुर जी बोले तो क्या पड़ोस से थोड़ी आई है? सुदामा जी बोले लाला हमने एक भ्याग कियो तो कुण नहीं बुलायो तो तु इतनों सुनारो खुद ने इतने सारी भ्याग किया रे कोई एक में बुला ले तो हमें ठाकुर जी बोले इन मेंसे कितने भ्याओं में तुम्हें खुद नहीं गया था बिना दूला की भ्याए गयो ठागुर जी की लीला अप्रम पार तो सुदामा जी भूले लाला देख में पतलो दुबलो भ्रामन पांसो बहुवन ने आश्रिवाद दे के हार गयो सोले अजार कहां से पूरी करूंगो तो एक काम कर लाला अपनी सारी बहुवन की तरफ से तु मों को प्रणाम कर ले मैं तो को आश्रिवाद दे दूँगो आहा द्वारी का धीश प्रणाम कर रहे हैं सुदामा जी को और सुदामा जी उनको आश्रिवाद दे रहे हैं बंदों मित्र हो तो सुदामा जैसा नहीं तो मित्र होई नहीं आज द्वारी का धीश यदि सोने की नगरी की राजा है द्वारी का धीश साक्षात लक्षमी के पती है द्वारी का धीश के यां किसी वस्तू का अभाव नहीं है ये सब सुदामा की कृपा है द्वारी का धीश के उपर आप कहोगे ऐसा कैसे कैसकते हो आप जब कृष्ण सुदामा दोनों उज्जेन में पढ़ते थे सांधीपनी गुरुकुल में तो एक दिन ब्रगुरिशी बिक्षा मागने आये सांधीपनी गुरुकुल में आकर के ब्रगुरिशी ने बिक्षा मागी बिक्षाम देही माते मा ने मन में विचार किया अभी अनाजादी सब है नहीं इतना दो पोटली में चने रखे हैं वो भी सुनामा और कृष्ण के हैं ये दोनों वन में बालक जाएंगे विचारे फूल पत्ते तोड़ने के लिए कुछ खाने को भूक लगेगी तो इनके लिए चने रखे हैं अब बाबा को तो कहीं और से भी भिक्षा मिल जाएगी मैं क्यों दूँ तो गुरु माने कह दिया महराज जी आज घर में आज विद्याले में देने के लिए भिक्षा नहीं है आप कल आ जाना ब्रगु रिशी महां से जाने लगे लेकिन मन में विचार करने लगे कि इतना बड़ा सांधीपनी गुरु कुल इतने सारे बालक या भिक्षा देने को कुछ नहीं था नित्र बंद करके ध्यान किया तो चने की दो पोटलियां दिखाई दे गई जो मा ने कृष्ण और सुदामा के लिए रखी थी कि दोनों वन में जाएंगे तो खालेंगे ब्रगु रिशी ने विचार किया बालकों की भूग की चिंता बहुत है मा को एक एक रिशी आया द्वार पर भिक्षा मांगने के लिए उसको इस्पष्ट मना कर दिया मा मैं भी श्राप देता हूँ जो इन चनों को खाएगा वो जीवन परियंत दरिद्र हो जाएगा लक्ष्मी हीन हो जाएगा उसके जीवन से लक्ष्मी चली जाएगी आज अपनी भूक मिटा लेगा इन चनों से लेकिन जीवन में अपनी भूको को कभी त्रिप्त नहीं कर पाएगा यह मेरा श्राप है इन चनों को ब्रगु रिशी यह श्राप दे रहे थे और वहीं जाड़ी के पीछे तुलसी तोड़ रहे थे श्री सुदामा जी और सुदामा जी ने यह बात सुन ली कि भृगु रिशी ने मेरे और कृष्ण के पक्ष के रखे हुए चनों को श्राप दे दिया है सुदामा जी के नित्र सजल हो गए और मन में विचार करने लगे मैंने अपने सखा कृष्ण को आज तक कुछ नहीं दिया देने लायक हुई नहीं मेरे पास कुछ है नहीं देने को परन्तु आज यदि उसके पक्ष के चनों को भी मैं खा जाऊं और अपने पक्ष की लक्ष्मी भी अपने लाला को दे दूँ तो यह मेरा सबसे बड़ा उपहार होगा मेरे कनया को और जब गए वन में कृष्मी और सुदामा मा ने दे करके बेज़ेद पोटली भाई जब भूक लगे दोनों को खा लेना दोनों पत्ते तोड़ रहे थे ब्रक्ष की टहनियों से कुछ लकडियां तोड़के ले जाने के लिए तयारी कर रहे थे ठाकुर्जी बोले सुदामा बड़ी जोर की भूक लगी है चलो दोनों वो चने रखें गुरुमाने खाएंगे सुदामा जी बोले हाँ थोड़ी देर में खाते है सुदामा जी तो बहाणा धूर रहे थे कहीं भी ऐसा बहाणा मिले तो मैं ही खाजाओं सारे इसको देना ना पड़े मेरा लाला दरित्र हो जाए मेरा लाला लक्ष्मी हीन हो जाए जानते हुए भी मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता अपने सखा के साथ ठाकुर जी ब्रक्ष पर चड़ने में बड़े कम निपून है सुदामा जी बड़े अच्छे है ठाकुर जी इतने में सुदामा जी ने पोटली खोली चना खाने लगे अपने पक्ष के खा गए ठाकुर जी के पक्ष की पोटली खोल कर गए जैसी खाना शुरू गए ठाकुर जी बोले अरे रुख जाओ मैं आ रहा हूँ मुझे भी भूक लगी है मैं भी पाऊंगा लेकिन सुदामा जी के नित्र सजल हो गए वो लेकर नहीं मो कुछ शमा कर दे आज मैं तू को ये चने नहीं दे सकता ठाकुर्जी बोले सुदामा जी मुझको भूक लगी है मत खाओ आप लाला तू कल भोजन कर लियो लेकिन आज भूको रहे ले तू आज भूको रहेगो तो जीवन भरत्रप्त रहेगो और ठाकुर्जी के पक्ष के चने खा गए ठाकुर्जी सुदामा जी वास्तों में आज द्वारी का धीश सोने की नगरी पर राज करते हैं द्वारिक अधीश के बच्चे चपन भोग पाते हैं ये सुदामा जी की सखा का तौफा है ठाकुर जी को सुदामा जी के बच्चे विद्याले से पढ़ करके आते हैं पिता जी भूक लगी है सुदामा जी आलू जैसे दिखने वाले पत्थर लियाते हैं बच्चों से कहते हैं देखो मैं आलू लियाया हूँ और एक पतीले में जल डाल करके धीरे से उन पत्थरों को रख देते हैं बच्चों को दिखाते हैं देखो अभी आलू पक रहे हैं और जब तक ये पकेंगे तब तक क्या करोगे चलो कथा सुनो और दोनों बच्चों को गोधी में लेकर करके कथा सुनाते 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 भूके ही सुला देते हैं यह सुदामा जी की स्थिती है सखा हो तो सुदामा जैसा ना तो ना हो भगवान ने बड़ी कृपा की सुदामा जी वापस लोट करके गए तो सुदामा मंदर देख डरे यहां तो हटी मेरी छोटी सी जुपड़ी आप कंचल महल खड़े कंचल महल देखकर के सुदामा जी ने द्वारपालों से पूछा ये कौन सी नगरी है भी या कि ये सुदामा नगरी है अंदर से जैसे ही सुदामा जी की पत्नी शुशीला सोलह श्रंगार करके बच्चे सुंदर धोती बगलबंदी पहन करके तिलक लगा करके कानों में स्वर्न के कुंडल पहन करके मोतियों की माला पहन करके आते हुए दिखाई दिये सुदामा जी प्रसंद नहीं हुए सुदामा जी बोले वास शुशीला तुम पर बड़ी कृपा की बगवान ने हमारे तो वोई फटी दोती है जिससे गए थे हमारे तो दोती भी नहीं बदली अब तुमको कंचल महल दे दिया बोले अरे मेरा थोड़ी आपका ही है ठाकुर जी ने कृपा करके सब दिया है सुदामा जी बोले मुझे नहीं चाहिए ये सब तुमको चाहिए था ना अब तुम रहो इस महल में बच्चों को रखो प्रेम से मैं तो कहीं कुटिया बना के भजन करूँगा श्री द्वारी काधीश भी वहीं खड़े है बोले अगर मैं रहूं इस भवन में तो भी नहीं रहोगे सुदामा जी के नित्र सजल होगे नात मैंने आप से कुछ नहीं मागा तो आपने मुझे सब कुछ क्यों दिया ठाकुर जी कहते हैं जो मुझे से कुछ नहीं मांगता सुदामा उसको मैं खुद को देता क्योंकि मेरा एक नाम अमानी नाम मेरा कुछ नाम नहीं है मेरे सामने आकर के केवल हाथ जोड़ के खड़ा हो जाए कोई कामना ना करे ऐसे विक्ति को मैं खुद को देता सुदामा मैंने ये संपत्ती नहीं दी है मैंने ये भवन नहीं दिया है मैंने खुद को तुम्हें दिया है धन्य है सुदामा जी की भक्ति ठाकुर जी प्राप्त हो गए ऐसे भगवान के सखा सुदामा को हुम बारंबार प्रणाम करते भगवान से कभी कोई कामना मत करो नाथ बस नाथ हमें मिल जाएं और कुछ नहीं चाहें उनकी कृपा हम पर हो जाएं वे हमें स्विकार कर लें बस और कोई कामना नहीं